बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम क्लास, मैं हूँ आपकी कंप्यूटर की टीचर क्लास के सिक्स। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने chapter number one page chapter number one के पेज नंबर सिक्स टू एट तक की रीडिंग की थी। क्वेश्चन आंसर जो मैंने आपको मार्क करवाए थे वो question number one and five थे और एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी करवाया था। अब हम अपना लेक्चर नंबर टू स्टार्ट करते हैं। लेक्चर नंबर टू में हम चैप्टर नंबर वन के page number nine to eleven तक की रीडिंग करेंगे। क्वेश्चन एंड आंसर्स में मैं मार्क करवाऊंगी question number two, three and four. MCQs करेंगे और बुक वर्क करेंगे कंप्लीट। चलें अब अपनी रीडिंग की तरफ आएँ। Spreadsheet software. Spreadsheet software is a software used to store data and perform calculations. Spreadsheet software एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो कि डाटा को स्टोर करता है और कैलकुलेशंस को परफॉर्म करता है। Spreadsheet software is used to manage different types of data. Most of the time it is financial data. Spreadsheet software different तरह के जो डाटा होता है उसको मैनेज करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ज़्यादातर ये फाइनेंशियल डाटा होता है। फाइनेंशियल डाटा एक ऐसा डाटा होता है जिसमें माली अदाद शुमार मौजूद होते हैं। Other uses may be inventory handling, sale and purchase, invoicing और बजटिंग ईटीसी। और इसके दूसरे यूजेस क्या हैं कि इन्वेंट्री को हैंडल करना, ठीक है, ख़रीदो फरोख्त की रसीदें बनाना और बजट मंजूर करना वगैरह। अब इन्वेंट्री हैंडलिंग का क्या मतलब होता है कि जो भी ईजादात की जाती है उसमें जो भी अदाद शुमार ज़रूरी होते हैं उनको परफॉर्म करना होता है। MS Excel is a spreadsheet software included in MS Office. जो एम एस ऑफिस में हमारे पास स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर मौजूद है वो क्या है? MS Excel. In spreadsheet data is manage in the form of rows and columns. Spreadsheet में डाटा को किस तरह मैनेज किया जाता है? रोज़ और कॉलम्स के साथ मैनेज किया जाता है। These columns and rows are present on a worksheet. In MS Excel worksheets are present within a workbook. अब यहाँ पर उन्होंने बताया है कि जो भी रोज़ एंड कॉलम्स होते हैं वो कहाँ पर मौजूद होते हैं? वर्कशीट। और वर्कशीट कहाँ पर मौजूद होती है? वर्कबुक में। In MS Excel 2010 each spreadsheet has 16,384 columns and ten lakhs forty eight thousand five hundred seventy six rows. अब यहाँ पर उन्होंने बताई है कि एम एस एक्सेल 2010 में कितने रोज़ और कॉलम्स मौजूद होते हैं। Intersection of rows and columns is called cell. Rows and column are just for the structure. Data is actually kept within a cell. कि जो रोज़ एंड कॉलम का इंटरसेक्शन होता है कि जहाँ पे रोज़ एंड कॉलम मिलते हैं, कोई एक रो और एक कॉलम आपस जहाँ पे मिलते हैं उसे हम क्या कहते हैं? सेल कहते हैं।
जितना भी डाटा हम स्प्रेडशीट में, अ, रखते हैं वो सेल्स में ही रखा जाता है, लेकिन जो उसका स्ट्रक्चर बनाते हैं उसमें हमें रोज एंड कॉलम ज़रूरी होते हैं। Cell can also have a formula. ठीक है, सेल में क्या होता है, हम फॉर्मूला लिख सकते हैं, सेल का एक फॉर्मूला होता है। Formula perform calculation on the data and display result in the cell. Formula क्या करता है कि कैलकुलेशंस परफॉर्म करता है डाटा पर और उसके बाद जो रिजल्ट होता है उसको सेल में प्रेजेंट कर देता है। Functions are predefined formula. Functions क्या है, ये पहले से ही जिन्हें वाज़ेह कर दिया जाता है, डिफाइन कर दिया जाता है, वो वाले फार्मूला हैं। That are present in spreadsheet software, जो कि स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर में मौजूद होते हैं। Functions are provided to make use of common calculations easy. Functions किस लिए, अ, दिए जाते हैं, ताकि हम जो भी कैलकुलेशंस कर रहे हैं उसे ईजीली तौर पर कर सकें। In MS Excel there are many built in functions related to mathematics, finance, statistics, text and date and time. MS Excel में बहुत सारे फार्मूलाज मौजूद होते हैं जो कि मुख्तलिफ काम सर अंजाम करते हैं, जो कि मुख्तलिफ कैलकुलेशंस परफॉर्म करते हैं। Spreadsheet software provide facility to make charts by using the data. Spreadsheet software में एक और फैसिलिटी मौजूद होती है कि वो हम चार्ट्स भी बना सकते हैं जो भी हमारे पास डाटा अवेलेबल हो उसके मुताबिक। Charts present, present the data in a pictorial form. It is easy to understand and analyze data by seeing in the form of charts. Charts जो हमारे पिक्टोरियल फॉर्म में मौजूद होते हैं, जब भी जो भी चीज़ हमारे पास पिक्चर के फॉर्म में हो या पिक्टोरियल फॉर्म में हो उसे समझना आसान होता है, इसलिए जब हमारे पास चार्ट्स मौजूद हो तो हम डाटा को आसानी से समझ सकते हैं। In MS Excel images, clip art and diagrams can be inserted on the spreadsheet. This makes the spreadsheet more than just a collection of data. कि एम एस एक्सेल में, ठीक है, इमेजेस भी मौजूद हो सकती हैं, हम, अ, क्लिप आर्ट भी ऐड कर सकते हैं और डायग्राम्स भी, ठीक है, इसे मतलब इन सारी ये सारी चीज़ें भी हम स्टोर कर सकते हैं स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर में। अब अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आएँ, presentation graphics software. Presentation graphics software is application software use to make slides. ठीक है, प्रेजेंटेशन ग्राफिक्स सॉफ्टवेयर किस लिए इस्तेमाल किया जाता है? स्लाइड्स को स्लाइड्स बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। स्लाइड्स में भी कंटेन टेक्स्ट, ग्राफिक्स, चार्ट, ऑडियो और वीडियोस। स्लाइड्स में क्या-क्या मौजूद होता है? इसमें टेक्स्ट होते हैं, ग्राफिक्स होते हैं, चार्ट्स, ऑडियो एंड वीडियो भी हो सकते हैं। Slides are made to convey ideas, thoughts और इंफॉर्मेशन टू अदर। स्लाइड्स किस लिए बनाए जाते हैं? ताकि हम अपने आइडियाज़, ठीक है, हमारी जो सोच होती है, जो इन्फॉर्मेशन है, हम दूसरों तक पहुंचा सकें। MS Office has a presentation graphic software name MS PowerPoint. MS Office में जो प्रेजेंट, प्रेजेंटेशन ग्राफिक सॉफ्टवेयर मौजूद होता है उसे हम क्या कहते हैं? MS PowerPoint. A document made by presentation graphic software is called presentation. Each presentation may have one or more slides. After preparation, presentation is run. When a presentation runs, slides are displayed one by one. This display of slides is called slideshow.
जो भी एक प्रेजेंटेशन ग्राफिक सॉफ्टवेयर के ज़रिए एक डॉक्यूमेंट बनता है उसे हम क्या कहते हैं? प्रेजेंटेशन कहते हैं। एक प्रेजेंटेशन में बहुत सारी स्लाइड्स, एक या एक से ज़्यादा स्लाइड्स भी मौजूद हो सकती हैं। जब प्रेजेंटेशन हमारी कंप्लीट हो जाती है हम उसे रन करते हैं, उसके बाद जो स्लाइड्स हैं हमारी एक के बाद दूसरी स्लाइड चलती है, इसे हम क्या बोलते हैं? Slide show. Presentation graphic software provide themes. Presentation graphic software क्या प्रोवाइड करता है हमें? थीम्स प्रोवाइड करता है। These themes have a unique layout, color scheme and overall style of slides. Themes are applied to change the visual appearance of slides. Themes क्या करता है, इसमें एक यूनिक लेआउट मौजूद होता है प्रेजेंटेशंस के लिए, उसके बाद इसमें कलर स्कीम्स मौजूद होती है और उसका स्टाइल होता है टोटली स्टाइल स्लाइड्स का। ये हमारे ये जब भी हम थीम्स को अप्लाई करते हैं तो हमारी प्रेजेंटेशन का जो विजुअल लेआउट है वो कंप्लीट चेंज हो जाता है। During slideshow, contents of a slides are normally shown with some effects. Effects. These effects are called animations. For example, text appearing from the top or image appearing with blinks effect. ये डिफरेंट इफेक्ट्स बताए गए हैं जो कि प्रेजेंटेशन ग्राफिक सॉफ्टवेयर में मौजूद होते हैं। M S PowerPoint has many built in animations. M S PowerPoint में बहुत सारी बिल्ट इन एनिमेशंस मौजूद होती हैं। These animations can be applied to text, images और अदर ऑब्जेक्ट्स। हम इन एनिमेशंस को डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स पर अप्लाई कर सकते हैं। Visual effects can also be implemented on transition of slides. When a slide dis- disappear and next one appears, it can appears with special effects. Word processing tool are also provided in presentation graphic software. These tools help in formatting of the text used. ठीक है, जैसे वर्ड वर्ड में कुछ टूल्स मौजूद होते हैं, सेम ऐसे ही प्रेजेंटेशन ग्राफिक सॉफ्टवेयर पे भी मौजूद होते हैं ताकि हम अपने अपने टेक्स्ट को स्टाइल दे सकें, ठीक है, उसकी फॉर्मेटिंग कर सकें। ये था आपका प्रेजेंटेशन ग्राफिक सॉफ्टवेयर्स। अब नेक्स्ट हमारा है databases. Database database is simply a storage of data. Database क्या है? डाटा को स्टोर करने के लिए एक जगह है। Data is a collection of raw facts. In computing, data is a collection of facts which are ready to be processed. Data किस ऐसे फैक्ट्स पर मौजूद होता है जिन्हें अभी हमने प्रोसेस नहीं किया होता, ठीक है, ऐसे हकाइक पर मौजूद होता है, ऐसी चीज़ों पर, इंफॉर्मेशन पर मौजूद होता है जिसे हमें प्रोसेस नहीं किया होता। Data can be in different forms like numbers or text on a paper, bits and bytes on a storage device or facts stored in the mind. ठीक है, डाटा डिफरेंट तरह का हो सकता है, जैसे कि कोई टेक्स्ट या नंबर लिखा हो हमारे पेपर पर, इसी तरह कोई बिट या बाइट हो स्टोरेज डिवाइसेस में, ठीक है, इसके अलावा कोई फैक्ट्स हो जो हमारे माइंड्स में माइंड में मौजूद हों, ठीक है, ये सब क्या हो सकता है, डाटा हो सकता है। डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम और D B M S is a software that provides the facility to store, retrieve and modify the data.
डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम और डी बी एम एस, ठीक है, एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो कि डाटा को स्टोर कर सकता है, दोबारा हम डाटा रिट्राइव कर सकते हैं, मतलब कि अगर हमने कोई डाटा को स्टोर कर दिया है, दोबारा हम उसे आ, लेना चाहते हैं, उसको कुछ प्रोसेसिंग करना चाहते हैं उस पर, तो हम उसे दोबारा अपने सामने ला सकते हैं, रिट्राइव कर सकते हैं और उसके अलावा उसकी मॉडिफाई मतलब कि कुछ चेंजेस भी उसमें कर सकते हैं। M S S S is a database management system and a part of a M S Excel. जो एम एस ऑफिस जो हमें प्रोवाइड करता है डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, वो क्या है? M S S S. In M S S S a database consist of tables, ठीक है, डेटाबेस किस पर कंसिस्ट होता है? टेबल्स पर। Table is a collection of row and columns, जैसे कि एम एस एक्सेल में था कि वहाँ पर भी रोज एंड कॉलम्स मौजूद होते थे, सेम इसी तरह एम एस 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 में भी रोज एंड कॉलम्स मौजूद होते हैं टेबल की फॉर्म में। Columns contain one type of data, for example name, address और फ़ोन, ठीक है, जितने भी कॉलम्स होते हैं उनमें सेम डाटा मौजूद होता है, ठीक है। Columns is called a field, column को हम फील्ड भी कह सकते हैं। So in this example name is one field, address is another field. Columns को हम फील्ड भी कहते हैं, ठीक है, जैसे उन्होंने एग्जाम्पल बताई है नेम, एड्रेस और फ़ोन, ठीक है, ये भी क्या है, नेम एक एक फील्ड है, एड्रेस अलग फील्ड है और फ़ोन एक अलग फील्ड है। One row contains data of a specific object, जो एक रो है वो स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट के बारे में डाटा कंटेन करती है। Each row is called a record, हर रो को हम क्या कहते हैं, रिकॉर्ड कहते हैं। If values of three fields are Umar, Gulberg and five seven four two five four one, then these three values make one record. Besides tables, database in M S S S can also be contain queries, form, reports and modules. ठीक है, अब वो बता रहे हैं कि एम एस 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 में टेबल्स ही सिर्फ मौजूद नहीं होते, और क्या क्या चीज़ें मौजूद होती हैं, क्यूरीज होती हैं, फॉर्म होते हैं, रिपोर्ट्स और मॉड्यूल्स मौजूद होते हैं। ये जब कभी क्लास आप करेंगे एम एस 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 को तो आपको पता चलेगा कि ये क्या क्या चीज़ें होती हैं। For any operation on database a specific language is used, ठीक है, कि कोई भी हम जो ऑपरेशन डेटाबेस पर परफॉर्म करते हैं तो उसके लिए एक स्पेसिफिक लैंग्वेज मौजूद होती है जिसे हम क्या कहते हैं, S Q L. S Q L is abbreviation of structure query language, ठीक है, स्ट्रक्चर क्यूरी लैंग्वेज है एब्रीवेशन एस क्यू एल का। क्यूरी, अब क्यूरी क्या है? Query is the request to perform an action on database. जब भी हमने डेटाबेस पे कोई एक्शन परफॉर्म करना होता है तो हम तो हम क्या परफॉर्म करते हैं, क्यूरी को परफॉर्म करते हैं। Form, form provides an interface to add और एडिट डाटा। जैसे कि स्कूल का फॉर्म मिलता है आपको, जब आप यहाँ पे एडमिशन लेने के लिए आते हैं स्कूल में तो फॉर्म मिलता है, तो आप उसमें डाटा को ऐड करते हैं। सेम इसी तरह एम एस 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 में भी फॉर्म्स मौजूद होते हैं जिसमें हम डाटा को ऐड या एडिट कर सकते हैं। उसके बाद reports, reports are use to see data in a specific manners. Reports can be printed.
अब रिपोर्ट्स क्या है? जब जैसे आपकी प्रोग्रेस रिपोर्ट है, जो भी आपने पेपर में नंबर हासिल किए होते हैं हम प्रोग्रेस रिपोर्ट पर शो करते हैं। सेम इसी तरह एम एस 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 में भी रिपोर्ट्स होती हैं जो कि हमारे डाटा को एक स्पेसिफिक मैनर में दिखाता है। रिपोर्ट्स को हम प्रिंट भी कर सकते हैं। ये थी क्लास आपकी चैप्टर नंबर वन की रीडिंग। उम्मीद है आपको ये अच्छी तरह से समझ आई होगी। अब आप आएँ अपने क्वेश्चन आंसर्स की तरफ। Question number 2, what are the uses of spreadsheet software? Answer, spreadsheet software is a software used to store data and perform calculations. Spreadsheet software is used to manage different types of data. Most of the time it is financial data. Other uses may be inventory handling, sale and purchase, invoicing or budgeting, etc. Question number 3, what is the purpose of function in MS Excel? Answer, functions are predefined formula. In MS Excel, there are many built-in functions related to mathematics, finance, statistics, text and data and time. Question number 4, what is a database? Answer, database is simply a storage of data. Data is a collection of raw facts. In computing, data is a collection of facts which are ready to be processed. अब आप आए अपने बुक वर्क की तरफ। Match the words in column. Column A में हमारे पास क्या-क्या मौजूद है? M S Word, M S Access, M S PowerPoint, M S Office, M S Excel. और कॉलम बी में है database management system, office suite, spreadsheet, presentation software and word processor. हमने बताना है कि एम एस वर्ड क्या है, ठीक है, ये हमारे एम एस ऑफिस में मौजूद होते हैं डिफरेंट एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स। अब हमने बताना है कि एम एस वर्ड क्या है, एम एस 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 क्या है, M S PowerPoint, M S Office क्या है और एम एस एक्सेल क्या है। तो एम एस वर्ड क्या है, हमारा वर्ड प्रोसेसर है, तो एम एस वर्ड को मिला दें वर्ड प्रोसेसर के साथ। इसी तरह एम एस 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 क्या है, ये हमारी डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है, तो एम एस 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 को डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम के साथ मिला दें। M S PowerPoint, M S PowerPoint क्या है, हमारी एक प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर है, तो एम एस पावर पॉइंट को हम किसके साथ मिलाएंगे, प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर के साथ। एम एस ऑफिस, ये ऑफिस सूट है हमारा, तो इसे ऑफिस सूट के साथ मिला दें। और लास्ट पर है एम एस एक्सेल, ये एक स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर है, तो हम इसे किसके साथ मिलाएंगे, स्प्रेडशीट। अब आप आएँ अपने एम सी क्यूज़ की तरफ। एम एस माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस या M S Office 2010 is similar to Office dash. Options हैं 2007, 2000 या 2003। तो करेक्ट ऑप्शन है 2007। सेकेंड स्टेटमेंट है हमारे पास, first version of Microsoft Office was released in dash. Options 1989, 1988 और 1990। तो करेक्ट ऑप्शन है हमारे पास 1989। थर्ड स्टेटमेंट है M S Office 2003 version contain only dash application software. तो इसका करेक्ट आंसर है 3 application software. M S Office 2003 version contain only 3 application software.
फोर्थ स्टेटमेंट है dash is one of the best word processor. अब वर्ड प्रोसेसर क्या है? एम एस वर्ड ही है। इस बात का ख्याल रखें कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का जो वर्ड प्रोसेसर है ये दुनिया का बेस्ट वर्ड प्रोसेसर है। तो करेक्ट ऑप्शन हमारे पास क्या आया? M S Word. Fifth statement है spreadsheet software provide facility to make dash. Options हैं फंक्शंस, एम एस वर्ड और चार्ट्स। तो करेक्ट ऑप्शन है चार्ट्स। नेक्स्ट स्टेटमेंट है intersection of row and columns is called dash. Option cell, border और चार्ट्स। तो करेक्ट ऑप्शन है सेल। सेवन स्टेटमेंट है हमारे पास functions are predefined dash. Options formula, cell और चार्ट्स। तो करेक्ट ऑप्शन हमारे पास क्या है? Formula. Eighth statement in M S Excel there are many built in dash. Options functions, cell और फॉर्मूला। तो करेक्ट हमारे पास ऑप्शन क्या है? फंक्शंस। नाइन्थ स्टेटमेंट है the display of slide is called dash. तो करेक्ट ऑप्शन है हमारे पास स्लाइड शो। टेंथ स्टेटमेंट है dash is a request to perform an action on database. Query, form और रिपोर्ट्स। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है क्यूरी। इलेवन स्टेटमेंट है dash provide an interface to add और एडिट डाटा। ऑप्शंस क्यूरी, फॉर्म और रिपोर्ट्स। तो करेक्ट ऑप्शन है फॉर्म। लास्ट स्टेटमेंट है हमारे पास dash are use to see data in specific manners. Options query, form और रिपोर्ट्स। तो करेक्ट ऑप्शन है हमारे पास रिपोर्ट्स। यहीं पे लास्ट में आपके पास मौजूद है true false. M S Office is a combination of useful softwares. True. Second statement है Microsoft second of the biggest computer company in the world. False. Third statement है Microsoft XP was released in 2001. It's true. Fourth statement है फॉर्मूला परफॉर्म कैलकुलेशंस, ये भी ट्रू है। और लास्ट स्टेटमेंट है हमारे पास database is simply a storage of data. True. ये क्लास आपका लेक्चर नंबर 2 ख़त्म होता है। इस लेक्चर में जितनी भी रीडिंग करवाई है उसे अच्छी तरह से समझें। जो भी क्वेश्चन आंसर्स करवाए गए हैं उसे अपनी कॉपीज़ पर लिखना है और याद करना है। इसी तरह जो बुक वर्क करवाया गया है उसे बुक वर्क पर करना है। एमसीक्यूज़ भी आपने अपनी कॉपी पर लिखने हैं और इन्हें अच्छी तरह से याद भी कर लेना है। जैसे मैंने क्लास इनको लिखा है, जो बोल्ड करके लिखा है इसे आपने मार्कर से लिखना है, ठीक है। जो बोल्ड नहीं किया गया, जिसे थोड़ा सा मोटा करके नहीं लिखा गया, वो आपने पेन से करना है। ओके क्लास, अल्लाह हाफिज़।